Hello students, welcome back. आ चुके हैं हम फिर से एक नई थ्योरम के साथ। क्या कह रहा है आपको, tan x equals to tan y find करना है। फिर से मैं आपको क्वेश्चन बता दूं, क्वेश्चन कैसे आएगा। आपके पास आ चुका है मान लो question tan x equals to one आ गया, मान लेते हैं सर। तो tan x equals to one आपको पता है tan पाई बाय फोर में होता है। अब आप मुझे इसका जनरल सॉल्यूशन लिख के दिखाओ, ठीक है। जनरल सॉल्यूशन कैसे लिखना है, तो इसके लिए मान लेते हैं इसको हम एज अ वाई लेट कर रहे हैं, तो इस तरीके से जो tan x equals to tan y आ गया आपके पास, ठीक है। इसमें क्या करेंगे हम, tan x minus tan y equals to zero हो गया। अब देखो tan x को सॉल्व करोगे तो कितना होगा सर, ये तो sine x upon cos x हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, sine y upon cos y हो जाएगा, ठीक है सर। एलसीएम ले लें, एलसीएम लेने के बाद क्या होगा, ये sine x cos y minus sine y cos x, ठीक है। और नीचे डिनोमिनेटर में क्या हो जाएगा, डिनोमिनेटर में आपके पास हो चुका है cos x और cos y equals to में जीरो। अब आप देखो ये तो उधर जाके जीरो हो ही जाना है, और ऊपर जो है आपके पास एक फॉर्मूला बन रहा है sine x cos y minus sine y cos x. इसका फॉर्मूला होता है ये, ये फॉर्मूला होता है साइन एक्स माइनस वाई का। बताओ यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? साइन एक्स माइनस वाई का फॉर्मूला होता है sine x cos y minus sine y cos x. अब फिर से वही चीज आपको जो समझाई थी मैंने, साइन एक्स बराबर जीरो कब कब होता है, जब भाई एक्स की वैल्यू जीरो डिग्री हो, पाई हो, टू पाई हो, यानी कि एक्स की एक इक्वेशन है एन पाई, और जहां एन बिलोंग कर रहा है इंटीजर को, ठीक है। अब ये जो एक्स है इससे बिलोंग कर रहा है ना, ये वैल्यू जीरो कब होगी, जब ये वाली चीज x माइनस वाई किसके इक्वल होगी, एन पाई के इक्वल होगी। हाँ सर आगे समझ में, जहां एन बिलोंग करेगा इंटीजर को। अब y को उधर भेज दो तो x की वैल्यू क्या आ गई, एन पाई प्लस वाई, ये लो, और n belongs to integer. कोई दिक्कत यहाँ पे? ये आपके पास सॉल्यूशन निकाल दिया हमने। अब जो क्वेश्चन था हमारा tan x equals to tan one, इसके लिए आप इक्वेशन फाइंड करके दिखाओ, बहुत आसान है। वन को क्या कहते हैं, tan पाई बाय फोर कहते हैं। अब आपके लिए इक्वेशन हो गए equals to n pi plus pi by four, ये एज अ वाई मान रहा हूं मैं, ठीक है, और एन बिलोंग्स करेगा इंटीजर को, और ये आपके पास आ गई है जनरल सॉल्यूशन। पता होगा दिक्कत है कि यहाँ तक, यहाँ तक किसी को कोई इशू है? नहीं है, इजी है। अब हमारे पास जो बेसिक कंसेप्ट है जनरल सॉल्यूशन का, प्रिंसिपल सॉल्यूशन का, दोनों एंड हो चुका है। अब हमारे पास जो जनरल सॉल्यूशन और प्रिंसिपल सॉल्यूशन दोनों से रिलेटेड जो एग्जांपल्स होंगे ना, वो हम सॉल्व आउट करेंगे नेक्स्ट वीडियोस में, ठीक है, नेक्स्ट वाले लेक्चर में, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।